Hello and welcome to KZ Lyceum. अगर आप IGNOU के स्टूडेंट हैं और आपने हिस्ट्री ऑनर्स रखा हुआ है तो ज़रूर से ज़रूर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि यहाँ आपको इम्पोर्टेंट लेक्चर्स जो कि स्टडी मटेरियल से बनाया गया है, एग्जाम से पहले इम्पोर्टेंट नोट्स और assignments यहाँ आपको मिल जाते हैं। तो पिछले लेक्चर में हमने यूनिट सेवन को पूरी तरीके से कंप्लीट किया। इस यूनिट में हम एट को देखने जा रहे हैं और ये यूनिट क्या है तो Vedic PERIOD-I। यूनिट का नाम है Vedic PERIOD-I, यानी कि इस यूनिट में हम ऋग्वेद को पढ़ेंगे, ऋग्वैदिक पीरियड को पढ़ेंगे। हम जान रहे हैं कि चार वेद हैं और सबसे पुराना वेद ऋग्वेद है। तो क्या-क्या पढ़ेंगे हम इसमें, तो वेरियस सोर्सेज को पढ़ेंगे जो अर्ली वैदिक पीरियड को दिखाता है। ढेर सारे थ्योरीज को देखेंगे एज ऑलवेज, जैसा हम लोगों ने पिछले लेक्चर में भी देखा था, जो कि large scale migration Indo Aryan का बताता है। देखिए, जो भी ऋग्वैदिक पीरियड में कहा जा रहा है कि आर्यन आए थे और उन्होंने ही इस वो आकर के बसे तो जाके ऋग्वैदिक पीरियड बना। तो इस पे कुछ तथ्य इसके सपोर्ट में है, कुछ इसके अगेंस्ट में है, तो उसी के लिए ये थ्योरी भी हम लोग को हम लोगों को जानना ज़रूरी है। उसके बाद ऋग्वैदिक पीरियड का इकोनॉमी पढ़ेंगे, पॉलिटी पढ़ेंगे, सोसाइटी पढ़ेंगे और रिलीजन पढ़ेंगे। ठीक, तो अगर आप एक काम करिए, आप टेलीग्राम चैनल मेरा पुराना वाला डिलीट हो गया था तो मैंने नया क्रिएट किया है, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। चैनल है KZ Lyceum. मैं ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आपको यहाँ पे इस, मैं तो आज लेक्चर दे दूँगा, बाकी आप जब समझ जाएंगे तो आप इस पीडीएफ को वहाँ से ले सकते हैं और आप अपने नोट्स खुद प्रिपेयर कर सकते हैं। ठीक है, और जो भी IGNOU का इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन मैं वहाँ दिया करता हूँ। देखिए, नोटिफिकेशन में ज़्यादा टाइम तो लेना है नहीं, बस आप लोगों को एक दो पॉइंट होता है जो जानना है तो बस मैं वो करवा देता हूँ, बाकी लेक्चर में प्रोवाइड कराता हूँ, इंपॉर्टेंट नोट्स प्रोवाइड करवाता हूँ। ठीक है, चलिए नेक्स्ट जो है सोर्सेज पढ़ेंगे हम लोग आज, सोर्सेज पढ़ेंगे और सोर्सेज में हम सब जान रहे हैं कि एक लिटरेरी सोर्स है और एक आर्कियोलॉजिकल सोर्स है। अगर आप इसमें थोड़े भी कंफ्यूज हैं तो आप एक काम करें, पीछे अगर आप BHIC 101 के शुरू से लेक्चर को देख रहे हैं तो मैंने सोर्स को बहुत ही डिटेल में वहाँ बताया है। आप क्या करें, वहाँ पे, अ, सोर्सेज को जा करके एक बार ज़रूर पढ़ लें, चाहे वो कोई भी एग्ज़ाम के प्रिपरेशन कर रहे हैं आप, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए तो और भी ज़रूरी है, वहाँ से आप उसे देख लीजिए। तो लिटरेरी सोर्स में चार वेद पढ़ने के लिए है। चार वेद कौन से हैं? ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। वेद का मतलब होता है टू नो, मतलब किसी चीज़ को जानना ही वेद कहलाता है। ऋग्वेद सबसे पुराना वेद है जो 1500 बीसी से 1000 बीसी के आसपास लिखा गया। ठीक है, ये चारों वेद जो हैं इसे हम लोग संहिता भी बोलते हैं। संहिता इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये सब ऑरली ट्रांसमि-, ट्रांसमिशन हुआ इसका। ठीक है, मतलब फर्स्ट जनरेशन ने इन्हें ऑरली ट्रांसमिट किया होगा, दूसरे जनरेशन को, फिर वो आगे बढ़े आगे बढ़े, ऐसे करते करते ये ऑरली जो है ये, अ, ट्रांसमिट होता गया और एक समय आया जब राइटिंग डेवलप कर गया होगा तो फिर इसे लिख दिया गया, इसलिए इसे संहिता बोलते हैं जिसे ऑरली ट्रांसमिट किया गया हो।
इससे और बातें निकल के आती है कि ड्यू टू ऑरली ट्रांसमिशन संहिता का जो है डेट वो प्रिसाइजली हम नहीं बता सकते। ये चार वेद कब का है, एक पर्टिकुलर डेट जो होता है वो हम नहीं बता सकते, क्योंकि मौखिक रूप से तो वो अरसे से चला आ रहा है, लेकिन लिखा गया बाद में, ठीक। अब ऋग्वेद को थोड़े और जान लेते हैं। ऋग्वेद में दस मंडल हैं। मंडल बोले तो, मंडल जब मैं बोल रहा हूँ तो बुक हो जाता है ना, बुक्स, ये दस बुक्स में बटे हुए हैं, तो इसे ऋग्वेद में ना मंडल कहा जाता है, तो इसे आप लोग ध्यान में रखेंगे, दस मंडल। अब इस दस मंडल में देखिए दो से लेके सात तक, यानी दो तीन चार पाँच छः सात, सात मंडल पुराने हैं जो ऋग्वैदिक काल के ही लिखे हुए हैं। ये पुराने ऋग्वेद के मंडल हैं, याद रखिएगा। दो से सात ये पुराना है, ये पहले लिखा गया है, लेकिन बाकी के चार मंडल जो हैं एक आठ नौ दस, ये बाद में ऐड किया गया ऋग्वेद में। ये इम्पॉर्टेंट है, ये क्या है, ये इम्पॉर्टेंट है, इसे आप ज़रूर से ज़रूर ध्यान में रखेंगे। Some, some similarities are found in the text Rigveda and Avesta. देखिए एक तरफ है ऋग्वेद और एक तरफ है अवेस्ता। ऋग्वेद तो हम समझ गए, हमारा वेद है ये। अवेस्ता जो है ये ईरानियन टेक्स्ट है, ईरान में लिखा गया, वहाँ का एक टेक्स्ट है। देखा क्या गया कि ऋग्वेद का लैंग्वेज और अवेस्ता के लैंग्वेज में कुछ सिमिलैरिटी है, ऐसा इतिहासकारों ने पाया। तो इस वजह से ये एक, अ, पॉइंट, एक क्लू यहाँ से ये मिल जाता है कि ऋग्वेद ने तो आर्यन ने लिखा था और अवेस्ता जो ईरान का था, और अवेस्ता और ऋग्वेद का लैंग्वेज मिल रहा है, यानी ये आर्यन जो थे वो ईरान से आए थे, ठीक है। ये एक क्लू मिलता है कि आर्यन किधर से आए थे, ठीक। वही बात है, Avesta is the ancient then Rigveda. और अवेस्ता जो लिखा गया है वो ऋग्वेद से पहले लिखा गया है, है ना। नहीं तो पहले आप ये भी कह सकते थे अरे जब दोनों सेम है तो फिर हो सकता है कि इंडिया का लोग वहाँ गया होगा। नहीं, अवेस्ता पुराना है, इसलिए कहा जाता है कि ईरान का लोग जो है वो इंडिया आया होगा, ठीक। The people represented in both this books belongs to common linguistic group. तो इसके लैंग्वेज को देखने से लगता है कि सेम लिंग्विस्टिक ग्रुप के रहे होंगे जो इसे लिखे हैं, ठीक है। They migrated West Asia and Iran to the Indian subcontinent, और इसी आधार पे कहा जा सकता है कि वो माइग्रेट किए वेस्ट एशिया और ईरान से, और कहाँ पहुँचे तो इंडियन सब कॉन्टिनेंट पहुँचे, और इसी इन्हीं लोगों को क्या कहा जाता है, आर्यन कहा जाता है, ठीक। इतना क्लियर है। चलिए आगे देखते हैं। लिटरेरी सोर्स हमने देखा, चार वेद देखा, हमने अवेस्ता का कंपैरिजन ऋग्वेद से किया, दोनों का लैंग्वेज मिलाया। अब हम आते हैं आर्कियोलॉजिकल सोर्स पे। आर्कियोलॉजिकल सोर्स क्या सपोर्ट करता है, क्या अगेंस्ट करता है। तो एक्सकवेशन जब आर्कियोलॉजिस्ट करते हैं पंजाब में, राजस्थान में, यूपी में, और इंडस घग्गर रिवर एरिया में एक्सकावेशन किया गया। तो जाके पता चला कि 1700 बीसी से 600 बीसी के आसपास का पीजीडब्ल्यू जो बर्तन था वो मिला था। ठीक है, आगे हम लोग इसे आराम से डिस्कस करेंगे। तो ये ऋग्वैदिक काल को इस तरीके से दिखाया गया 1700 बीसी से 600 बीसी, जब ये आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज इसके बारे में डिस्क्राइब करते हैं। तो ये जो पीरियड था इसको चालकोलिथिक कल्चर एक्सकावेटर कहते हैं। एक्सकावेटर जो आर्कियोलॉजी आर्कियोलॉजिस्ट जो होते हैं वो इसे चालकोलिथिक कल्चर भी कहते हैं, जो कि लेट हड़प्पा पीरियड के बाद पनपा। ठीक है, जब कॉपर का यूज होना शुरू हुआ। ठीक, तो कॉपर के यूज होने के बाद का और आयरन के यूज होने तक का जो पीरियड था वही वैदिक पीरियड कहलाता है। ठीक है ना, तो चालकोलिथिक कल्चर भी कहते हैं इसी को। Harappa, O C P, B R W, P G W, ये सब मैंने पिछले लेक्चर में बताया था कि किसी भी रीजन को जानने के लिए उसके पॉटरी को जानना ज़रूरी है, पॉटरी के स्टाइल को जानना ज़रूरी है, मेटालर्जिकल वर्क को जानना ज़रूरी है, स्कल्पचर को जानना ज़रूरी है। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये चालकोलिथिक कल्चर यानी कॉपर का यूज, ओ सी पी कल्चर यानी ओकरे कलर्ड पॉटरी, वो पीरियड जब इस तरह का इस तरह का पॉटरी जो है मिलता था। बी आर डब्ल्यू पॉटरी है black and red ware pottery, P G W है पेंटेड ग्रे वेयर पॉटरी, ठीक ना। तो ये सारी चीज़ें, ये अलग-अलग पॉटरी जो है अलग-अलग कल्चर को दिखाते हैं। तो ये सारे कल्चर को आर्कियोलॉजिस्ट ने इसी लेटर हड़प्पा पीरियड में यानी ऋग्वैदिक पीरियड में इसे बताया है। चलिए अब आती है एक बात कि ये आर्यन इन्वेजन जो है, पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा था कि एक थ्योरी ये भी दी जाती है कि आर्यन ने आकर के हड़प्पा में नरसंहार किया। ठीक, तो क्या ये आर्यन इन्वेजन एक मिथ्या है या रियलिटी है? तो कुछ वैसे तो ये सब कंफ्यूजन है, एग्जाम में इससे उतने क्वेश्चन आएंगे नहीं, लेकिन जानना ज़रूरी है क्योंकि आप ग्रेजुएशन के स्टूडेंट हैं या अगर कोई हिस्ट्री ऑप्शनल भी पढ़ रहे हो तो उनके लिए भी ये बेस्ट है। तो कुछ सपोर्टिंग पॉइंट है आर्यन इन्वेजन को लेकर के, वो ये कि इनका कहना है, इतिहासकार जो लिटरेरी सोर्स के खास करके हैं वो ये कहते हैं कि पीजीडब्ल्यू कल्चर जो था, पीजीडब्ल्यू कल्चर का टाइम पीरियड कुछ इस तरीके से था, 900 बीसी से लेकर के 500 बीसी तक, ठीक है। और 900 बीसी से 500 बीसी तक का पीरियड था, यानी ये जो बर्तन थे वो आर्यन लोग यूज करते थे। तो उसी में यहाँ कहा गया है कि PGW of later Harappa period provide us linked with Aryan culture. ठीक, उनका कहना है ये तो इस वक्त का था और कुछ ऐसा ही साक्ष्य जो मिला है ये तो वैदिक पीरियड का है, मतलब ये जो है ये आर्यन यूज़ करते थे, हड़प्पा तो यूज़ करते नहीं थे।
दूसरी बात कही जाती है वही ऋग्वेद और अवेस्ता का, कि ऋग्वेद और अवेस्ता के बीच में जो मेन ये है, ये आप ध्यान में रखें क्योंकि इसे किसी ने नकारा नहीं है, है ना। ये परफेक्ट है कि ऋग्वेद और अवेस्ता में जो लैंग्वेज है वो रियल में मैच कर रहा है। इस आधार पे कहा गया है कि ये आर्यन जो हैं वो ईरान से आए होंगे, वेस्टर्न एशिया से आए होंगे। अब वो पॉइंट है जो इस चीज़ को सपोर्ट नहीं करता है आर्यन के इन्वेजन का। जैसे ऋग्वेद कहता है कि इंद्र ने एज ए डिस्ट्रॉयर, इंद्र को डिस्ट्रॉयर माना गया है जो पापियों का नरसंहार या किलों, सॉरी किलों का नरसंहार करते हैं। तो इंद्र को कहा गया है डिस्ट्रॉयर ऑफ the fort, और उसी में दिखाया गया है कि हड़प्पा का जो अंत था वो आर्यन ने किया था, और ऋग्वेद में आर्यन को, ऋग्वेद में इंद्र को भगवान माना गया है। तो इस तरीके से यह ये कहा जा रहा है कि ये आर्यन से रिलेट है गॉड इंद्र, और इंद्र से रिलेटेड कुछ तथ्य हैं हड़प्पा में, पिछले लेक्चर में हमने आपसे बताया था। तो इस हिसाब से ये जो तथ्य है ठीक है, अगर इसे हम मान भी लेते हैं तो इसका मतलब ये नहीं होगा कि लार्ज स्केल डिस्ट्रक्शन होगा। मैं आपको फिर से समझाता हूँ। ऋग्वेद में इंद्र भगवान की, इंद्र जी की बात कही गई है, ठीक, और आर्यन ने ऋग्वैदिक पीरियड में अपना भूमिका निभाया। इसका मतलब आर्यन जो हैं वो इंद्र के बारे में बोल रहे हैं, तो इससे ये रिलेट हुआ कि आर्यन ही थे जिन्होंने ऋग्वैदिक पीरियड में था, जो ऋग जो ऋग्वैदिक पीरियड में आए थे। लेकिन बात ये आती है कि सिर्फ और सिर्फ ये बताना कि ऋग्वेद में इंद्र हैं और इंद्र जो हैं वो डिस्ट्रॉयर हैं और वो आर्यन इनको जान रहे हैं, इनके बारे में जिक्र करते हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि लार्ज स्केल डिस्ट्रक्शन हुआ है। बहुत ज़्यादा तोड़फोड़ हुई नहीं है हड़प्पा में। देखिए आप लोगों को समझने में थोड़ी मुश्किल आ रही होगी, लेकिन इतिहासकार आर्कियोलॉजिस्ट सीधी बात ये करते हैं कि जो लिटरेरी सोर्स में बोला गया है वैसा है नहीं, क्योंकि लार्ज स्केल माइग्रेशन का भी कोई सबूत नहीं मिला और लार्ज स्केल डिस्ट्रक्शन का मतलब पूरी तरीके से नष्ट ही हड़प्पा को नहीं कर दिया गया था कि दूसरी कहीं से लोग आकर के यहाँ बसेंगे, ये बात यहाँ कही जा रही है, ठीक। उसके बाद पीजीडब्ल्यू के बारे में हमने कहा कि ये 900 बीसी से 500 बीसी का है, तो लोग तो आर्कियोलॉजिस्ट लिटरेरी सोर्स वाले हिस्टोरियन मानते हैं कि ये आर्यन का होगा, लेकिन आर्कियोलॉजी थोड़ा इसको इसके अगेंस्ट में जाते हैं, बोलते हैं पीजीडब्ल्यू जो था ये हड़प्पा के साथ साथ डेवलप हुआ, ऐसा नहीं हुआ कि जैसे हड़प्पा तो 1700 1800 में बंद हो गया, क्या उसके बाद पीजीडब्ल्यू कल्चर नहीं आया? आया, क्योंकि लिटरेरी सोर्स तो कह रहा है कि 900 से 500 बीसी था, तो बीच का जो ये 400-500 साल था वो कहाँ गया? एक्चुअली आर्कियोलॉजिस्ट बोलते हैं कि पीजीडब्ल्यू तब भी था, हड़प्पा के पतन के बाद भी पीजीडब्ल्यू कल्चर चल रहा था, है ना।
पेंटेड ग्रे वेयर जो कि एक बर्तन है, पॉटरी है, इस हिसाब से इसे कल्चर कहा गया। मैंने कई बार कहा है, आप ज़रूर सोर्सेज वाले चैप्टर को पढ़ लें, ठीक ना, क्लियर हो जाएगा, नहीं तो पीजीडब्ल्यू क्या है इसमें कन्फ्यूज़न लगी रहेगी। तो इस हिसाब से वो उन्होंने कहा कि पीजीडब्ल्यू जो है ये हरियाणा से मिला, अपर गंगा प्लेन से मिला, ईस्टर्न राजस्थान से मिला, जबकि पंजाब और बहावलपुर से नहीं मिला। पंजाब और बहावलपुर पे फोकस इसलिए किया जा रहा है क्योंकि माना जाता है कि आर्यन इसी रूट से आए थे। अगर आर्यन पीजीडब्ल्यू को यूज कर रहे हैं तो उनके रूट में तो बर्तन मिलनी चाहिए अलग-अलग जगह पे, वो नहीं मिला, वो तो दूसरे जगह पे मिला जहाँ जैसे हरियाणा में, अपर गंगा प्लेन में, ईस्टर्न राजस्थान में, है ना, जो कि आर्यन के आने का रूट तो था नहीं, तो वहाँ पे ये बर्तन कैसे पहुँचा, तो इसको भी एक अगेंस्ट माना जाता है। उसके बाद रिसेंट एक्सकावेशन हुआ भगवानपुरा में, दधेरी हरियाणा में, मांडा जम्मू कश्मीर में। देखिए ये चैप्टर है बोरिंग, लेकिन इसे जानना बहुत ज़रूरी है, ठीक ना, इसे आप अच्छे से पढ़ लें तो आगे के तो फिर आसान हो जाएंगे। दधेरी हो गया, मांडा हो गया, ये सब में लेट हड़प्पा और पीजीडब्ल्यू के बीच जो है, अ, मतलब लेट हड़प्पा जैसे ख़त्म हुआ और, अ, जैसे ही ऋग्वैदिक पीरियड शुरू हुआ तो कोई भी गैप नहीं दिखा है, जैसा मैंने अभी आपसे कहा था पीजीडब्ल्यू का, ठीक है। पीजीडब्ल्यू लगातार चलता आ रहा था हड़प्पा के, हड़प्पा के पतन के बाद भी, ठीक ना। चलिए, The variations found in the archaeological remain of post-Harappa period in terms of pottery, metal implements and other objects may be may also represent regional variation. तो जैसे बर्तन हो गया, बर्तन हो गया, जैसे हमने मैंने आपसे कहा था ना, पॉटरी, मेटल ऑब्जेक्ट, स्कल्पचर, ये सब बहुत डिसाइड करता है किसी भी जगह का कल्चर। तो इसमें भी कुछ वेरिएशन दिखा है, तो इसमें भी नकारा गया है। तो अभी मैंने क्या डिस्कस करा है वो जानिए। अभी मैंने बस इस बात को डिस्कस किया है जो एग्जाम में पार्ट कम बनते हैं इसके, कि आर्यन इन्वेजन ये रियल था या नहीं था। तो इसके बारे में जितने भी थ्योरी दिए गए मैंने आपसे अभी शेयर किया। आप अगर नहीं समझ पा रहे तो दोबारा इस वीडियो को देखें और एक बार स्टडी मटेरियल ज़रूर पढ़ लें, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, क्योंकि फर्स्ट टाइम समझने में ये परेशानी होती है। चलिए अब आते हैं हम इसके मेन टॉपिक पे, और मेन टॉपिक क्या है? मेन टॉपिक है इकोनॉमी। ऋग्वैदिक पीरियड का इकोनॉमी कैसा था? पास्टरल इकोनॉमी था, पशुपालन चल रहा था, कैटल का बहुत ज़्यादा महत्व था, गाय का बहुत ही ज़्यादा महत्व था, पूरा का पूरा जो सोसाइटी थी वो पशुपालन पे ही डिपेंड थी, तो पूरा धन मतलब गायें ही धन होती थी उस वक्त, ठीक है। अब इसका अंदाज़ा आप आगे देखिए, मैं इसका प्रूफ दूंगा जो बुक में स्टडी मटेरियल में है। तो कुछ टर्म आप याद कर लें। गाय को गौ कहा गया, अभी भी कहा जाता है।
धनी आदमी वो था जिसके पास बहुत सारे गायें थी, इसलिए उसे गौमत कहा गया। लड़ाइयाँ होती थी तो सिर्फ और सिर्फ गायों को लेकर के, क्योंकि उस वक्त सिर्फ गाय धन ही धन था। धन मतलब गाय धन। तो कॉन्फ्लिक्ट हुआ, कॉन्फ्लिक्ट जो लड़ाइयाँ होती थी उसका भी नाम गाय के ही नाम पे था, गाविष्टि, क्योंकि लड़ाई गायों के लिए होती थी। दुश्मन को पानी कहा जाता था। ये जो दुश्मन पानी है, ये शब्द याद रखेंगे, कहा इसमें डिस्क्राइब किया है, ये पानी जो होते थे ये गाय को चुरा करके जंगल में या पहाड़ों में छुपा देते थे, तो ये सबसे रक्षा जो है वो इंद्र करते थे, ये बात कही गई है। तो पानी को कौन हराते थे? इंद्र हराते थे, ऐसी बातें कही गई हैं। तो ये उस वक्त का जो लोगों का जो दुश्मन था वो पानी टर्म में जाना जाता है। तो ये सब ध्यान से देखेंगे। गाय को गौ कहा गया, धनी आदमी को गौमत कहा गया, कौन लड़ाई को गाविष्टि कहा गया और दुश्मन को पानी कहा गया। वैदिक गॉड इंद्र थे, अभी हमने आपसे कहा। राजा को गौपति कहा जाता था, जो गाय की रक्षा करते थे। किससे? तो जैसे पानी से, इससे भी रक्षा करते थे। पानी, पानी मतलब पानी ना समझना आप लोग, पानी मतलब जो दुश्मन थे उसे पानी कहा जाता था। दुश्मन वो थे जो गाय को चुरा लिया करते थे, ठीक। फिर आती है गौधूली, मतलब समय को भी गाय से ही रिलेट करके नाम रखा गया। समय को गौधूली कहा गया। अभी भी गौधूली बेड़ा बेला आता है ना, जब गांव में शाम के समय, सूर्यास्त के समय जब गायें घर को लौट रही होती हैं अपने घर, उसे गौधूली बेला कहा जाता है। तो वही टर्म दिया गया था जो कि समय को मापता था, ठीक है। और दूरी को गावयुति कहा गया। ये सारे टर्म आप लोग एक नज़र ज़रूर डालेंगे। और बेटी को दुहिता कहा गया। जो बेटी होती थी उस वक्त, फीमेल बेटी, उसे दुहिता कहा गया, क्योंकि वो गाय दूधने का काम जो है वो बेटी ही करती थी। One who milk the cow, इसलिए उसे दुहिता कहा गया बेटियों को। चलिए, ओनली वन ग्रेन यव, यव माने बार्ली। बार्ली जो है ऋग्वेद में सिर्फ एक ही ग्रेन का अनाज का जिक्र है और वो है बार्ली। ध्यान में रखेंगे इस क्वेश्चन को। अर्ली वैदिक पीपल जो हैं वो आयरन टेक्नोलॉजी का यूज नहीं करते थे। याद रखेंगे कि आयरन का खोज अभी तक नहीं हुआ, वो लेटर Vedic PERIOD-I में होता है। नेक्स्ट यूनिट में हम उसे देखेंगे। कॉपर का यूज शुरू हुआ था, लेकिन एग्रीकल्चर में बहुत ज़्यादा यूज नहीं हो रहा था। स्टोन टूल्स का यूज हो रहा था, है ना, पत्थर के जो औजार होते हैं उसके, उसका यूज हो रहा था। आग की, आग की यूज होती थी, फायर का यूज होता था। किस चीज़ में? तो जंगल को जला करके खेती करने के लिए। नदियाँ जैसे सतलज, इंडस, घाघर, रावी, ये सब अपना जो है रास्ता बदलते रहते थी। पिछले लेक्चर में हमने इसे कहा था, हड़प्पा के नष्ट होने का एक और कारण यही था।
चलिए, और और इकोनॉमी में क्या देख लेना है, वेल इरिगेशन फैसिलिटी नहीं था उस वक्त, नॉट डेवलप्ड. जैसा हड़प्पा में हम लोग देखते हैं ना इरिगेशन फैसिलिटी, वो ऋग्वैदिक पीरियड में नहीं था। यही तो एक आश्चर्य की बात है कि इससे पाँच सौ सात हज़ार साल पहले इतना डेवलप्ड सोसाइटी था और फिर जो सोसाइटी आई वो थोड़ी रूरल हो गई, क्यों? इसी पे विवाद चलता है। तो हड़प्पा का एक लिटरेरी सोर्स मिला है, एक बोर्ड मिला है, साइन बोर्ड, उसे भी नहीं पढ़ा गया, हड़प्पा के लैंग्वेज को ही नहीं पढ़ा गया कि चीज़ें सही से समझ में आए। जो भी समझ में आ रही है वो एक्सकावेशन आर्कियोलॉजिस्ट करते हैं, उसी से समझ में आती है। चलिए, मोबाइल कैरेक्टर जो था, मोबाइल कैरेक्टर था ऋग्वैदिक पीपल का। अभी हमने आपसे कहा था कि वो लोग कैटल रेयरिंग का काम करते थे, पास्चरलिस्ट भी थे, एक जगह से दूसरे जगह कैटल गाय के चारा में एक जगह से दूसरे जगह जाते थे। और वो लोग फिर जिस बस्ती को बचा बचाते थे, जहीं जहाँ पे वो लोग रहते थे, बस्ती को बसाते थे, उसे विस कहते हैं, जिसको इंग्लिश में सेटलमेंट बोलते हैं। और उसी विस से जुड़ा हुआ कुछ वर्ड आता है, जैसे पुनर्विस। अगर हम पुनर्विस कहें तो किसी जगह बसने को पुनर्विस कहते हैं। अगर उपविस कहे तो किसी जगह दोबारा बसने को पुनः उपविस कहते हैं। और प्रविश कहे तो वापस आने के प्रक्रिया को प्रविश बोलते हैं। पुनर्विस, उपविस और प्रविश, ये विष से जुड़ा हुआ कुछ वर्ड बना और विष का अर्थ ही था बस्ती, सेटलमेंट। चलिए अब क्या है आगे, गिफ्ट एक्सचेंज भी होती थी। अब जैसे ही गिफ्ट एक्सचेंज होगी आप समझ सकते हैं कि रिलीजियस बातें हो रही हैं। बलि दिया जाता था, आ, गिफ्ट के रूप में बलि, जो कि धन अनाज होता था, और वो जो पुजारी वर्ग के लोग होते थे, जो पूजा पाठ करवाते थे, उन लोगों को दिया जाता था। या और ऋग्वैदिक पीरियड में कहा गया है जो जीते जीते हुए चीफ होते थे, किसी ग्रुप के चीफ जो जीत जाते थे गाविष्टि में, लड़ाई में, है ना, तो हारे हुए ग्रुप जो है उसको बलि देते थे, जो कि अनाज होता था, संपत्ति होता था, उसको बलि कहते हैं, है ना। बलि ध्यान में रखेंगे। एक ही पॉइंट फिलहाल ध्यान में रखिए ऋग्वैदिक पीरियड से जोड़ के कि हारे हुए ग्रुप जो है वो जीते हुए ग्रुप को बलि देते थे, बलि में अनाज होती थी और गाय भैंस जो भी संपत्ति है। The chief also fed and gave gift to clansmen. लेकिन ऋग्वैदिक पीरियड में लेटर वैदिक के तुलना में कुछ अच्छाइयाँ थी कि यहाँ के जो चीफ थे वो अपने कान को, मतलब उनके ग्रुप के जो नॉर्मल लोग होते थे वो सबको भी गिफ्ट दिया करते थे। लेटर वैदिक पीरियड से ये धीरे धीरे समाप्त होता दिखता है। वहाँ पे फिर छोटे आदमी को या निम्न वर्ग के लोगों को गिफ्ट नहीं दिया जाता था, बल्कि ऊपर वाले वर्ग के बीच में ही गिफ्ट चलता था, ठीक ना। वो हम नेक्स्ट चैप्टर में देखेंगे।
चलिए इकोनॉमी हमने पढ़ लिया, अब ऋग्वेद के सोसाइटी को देख लेते हैं। ये सब वही टॉपिक है जो जो स्टडी मटेरियल में है। मैं बस स्टडी मटेरियल के इंपॉर्टेंट पॉइंट को ही लेकर के आपको पढ़ा रहा हूँ ताकि एग्जाम में कोई क्वेश्चन छूटे ना, ठीक है। अब आ जाते हैं इसमें सोसाइटी में पढ़ते हैं। ट्राइबल सोसाइटी था, अभी हमने आपसे कहा था कि सोसाइटी उस वक्त का क्या था, ट्राइबल सोसाइटी था। लोग एक जगह नहीं थे, वो लेटर Vedic PERIOD-I में दिखता है कि लोग बसने लगे। ये लोग अलग-अलग जगह, अलग-अलग जगह जाकर बसते थे और जहाँ बसते थे उसको विस कहा जाता था, ठीक है। कोई भी कास्ट बटा हुआ नहीं था, सब एक जैसे थे। इंटर ट्राइबल कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिली है, मतलब एक ट्राइब ग्रुप दूसरे ट्राइबल ग्रुप से लड़ते थे, ऋग्वेद में वो देखा गया है। जैसे कि, कि एक एग्जाम्पल दिया गया है बैटल ऑफ टेन किंग का, जिसको दशराज युद्ध भी कहते थे। इसमें जो है एक तरफ एक तरफ भरत, भरत ग्रुप था, ग्रुप कहते हैं ट्राइबल ग्रुप था भरत, जिसका हेड सुदास था, बाकी के दस राजा और थे, ठीक ना। उसके बीच एक तरफ ये, बाकी के दस राजा, वो सब मिल करके जो हैं एक युद्ध लड़े थे जिसको कि दशराज युद्ध कहा जाता है। तो यहाँ एक युद्ध की बातें कही जा रही है कि एक ग्रुप दूसरे ग्रुप से लड़ते भी थे, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट देख लेते हैं क्या है, ठीक है। आगे सोसाइटी में हम क्या देख रहे हैं कि ट्राइब को जन कहते हैं, ट्राइबल यूनिट को विस कहते हैं, जो एक जगह सेटल करते थे, एक यूनिट होता था जिसको बस्ती कहते थे, ये बस्ती ही है ट्राइबल यूनिट जिसको विस कहते हैं। विलेज गांव को ग्राम कहते थे, परिवार फैमिली को कुल कहते थे और फैमिली के हेड को हम लोग कुल कहते थे। ये सब टर्म आप लोग ध्यान में देंगे, इसमें समझाना क्या है। पैट्रियार्कियल सोसाइटी थी लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं थी, क्योंकि विमेन का भी इम्पोर्टेंस ऋग्वैदिक पीरियड में बहुत ही ज़्यादा था। ये बहुत अच्छी बात है ऋग्वैदिक पीरियड की, जो लेटर Vedic PERIOD-I में नहीं दिखता है कि यहाँ पे विमेन का इम्पोर्टेंस था। वो कैसे पता चलता है? विमेन जो हैं, औरतें जो हैं, वो एजुकेशन लेती थी, वो असेंबलीज में पार्टिसिपेट करती थी, वो हाइम्स को लिखती थी, ठीक ना, वो अपने पार्टनर शादी विवाह के लिए खुद चूज करती थी और शादी लेट से करने का अधिकार था, ऐसा नहीं कि बाल विवाह उस वक्त था, ठीक है। ये सारी चीज़ें जो विमेन को, विमेन एम्पावरमेंट का चीज़ें हमें ऋग्वैदिक पीरियड में दिखता है। तो स्टेटस ऑफ विमेन से जब क्वेश्चन आएगा तो आप लोग क्या करेंगे, ये पॉइंट ज़रूर से ज़रूर देंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक।
चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट देखते हैं सोसाइटी में और क्या था। ऐसा कहा गया है जिन्होंने ऋग्वेद को लिखा, मतलब ऑथर ऑफ ऋग्वेद, वो अपने से अलग कुछ और आ, अलग तरह के लोग के बारे में जिक्र करते हैं जिक्र करते हैं और उसको ऋग्वैदिक पीपल मतलब आर्यन, और वो जिसके बारे में जिक्र कर रहे हैं वो अपने से नीचे समझ रहे हैं और वो ग्रुप को बोलते हैं वो दास दस्यु। तो क्या था दास, किसको वो लोग दास बोलते थे? जो काला होता था, डार्क, स्नब नोज्ड, नाकें चौड़ी होती थी, फैलस का पूजा करते थे, लिंग पूजा, और अपशिष्ट भाषा का इस्तेमाल करते थे। इन सारे चीज़ों को, इन सारे कैरेक्टर वाले पीपल को वो लोग दास कहते थे और इससे वो लोग घृणा करते थे। ऐसा जब आप बुक पढ़ेंगे तो उसमें ये चीज़ लिखी हुई है। तो दास और दस्यु इम्पोर्टेंट टर्म है ये हिस्ट्री में। जब आप वैदिक पीरियड पढ़ेंगे तो दास और दस्यु तो आएगा, इसलिए इस पर आप अच्छे से ध्यान रखें। और दास दस्यु को डिस्क्राइब इस तरीके से किया गया, एग्जाम में क्वेश्चन आता है, ठीक। पाणी, ये मर्चेंट को कहते थे। वेरियस ऑक्यूपेशनल ग्रुप्स जैसे वेवर्स, स्मिथ, कारपेंटर, तो आप लोग ऐसे ध्यान देंगे, हिंदी में मैं अगर बोल दूं तो वेवर बुनकर हो गए, स्मिथ हो गए जो कि लोहा, जो कि कॉपर सब का काम करते थे, मेटल का काम करते थे पिघलाने का, कारपेंटर हो गए जो लकड़ी का काम करते थे, लेदर वर्कर जो चमड़ा का काम करते थे, और कैरियोट वर्कर जो कि रथ बनाते थे। तो देखा गया था कि जो रथ बनाते थे उसका इज्जत सोसाइटी में और सबसे ज़्यादा था, ठीक। ऋग्वैदिक पीरियड में बैगर, वेज अर्नर यानी जिसको हम लोग आजकल लेबर कहते हैं, ये सब का कोई जिक्र नहीं है। मतलब वहाँ पे समानता थी, कोई बहुत ऊपर कोई बहुत नीचे नहीं था। तो हमने सोसाइटी पढ़ लिया ऋग्वेद का, अब हम लोग पॉलिटी को पढ़ेंगे। हमने इकोनॉमी ख़त्म कर लिया, सोसाइटी ख़त्म कर लिया, चलिए अब पॉलिटी को देखते हैं कि पॉलिटी कैसा था, ठीक। वही बातें होंगी, समान अधिकारवादी था जिसको हम लोग इगालिटेरियन कहते हैं, लेकिन पूरी तरीके से इगालिटेरियन नहीं था, है ना, नॉट कम्प्लीटली इगालिटेरियन। अभी हमने दास दस्युओं के बारे में भी जाना। उसके साथ साथ जो ग्रुप होते थे उसमें दो तरह के लोग होते थे, एक राजन्य होते थे जो सीनियर लाइनेज, जो ग्रुप के हेड होते थे, मुखिया कहलाते थे, दूसरे विष होते थे ट्राइब जो कि उनके आज्ञा को मानते थे। तो ऐसा नहीं था कि नीचे वाले गुलाम थे, जैसा लेटर Vedic PERIOD-I में हम लोग आगे पढ़ेंगे, ऐसा नहीं था। लेकिन ये भी नहीं था कि सब एक समान थे, है ना। वहाँ भी कोई ऊपर थे जो पूरे ग्रुप को चलाते थे और कोई था जो चलता था ग्रुप लीडर के हिसाब से। तो वही है। तो जो सीनियर लाइनेज के थे, जो ऊपरे जो कि ज़्यादा इज्जतदार थे, वो राजन्य कहलाते थे, और जो नीचे थे वो विष कहलाते थे। विष मतलब यही नॉर्मल लोग जिस पे शासन किया जाता है। चलिए अब आगे देखते हैं। None of the groups occupied a distinct social hierarchy. कोई भी सोशल हायरार्की ऋग्वेद में नहीं दिखता है। कोई ब्राह्मण नहीं, कोई क्षत्रिय नहीं, कोई वैश्य नहीं, कोई शूद्र नहीं, सब एक समान थे। जो लेटर Vedic PERIOD-I में पनपना शुरू हुआ, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। इंटर और इंट्रा ट्राइबल कॉन्फ्लिक्ट और युद्ध हमने देखा अभी किस तरीके से दस, दस राज युद्ध हुआ था, है ना, बैटल ऑफ टेन किंग्स, जिसमें भरत नाम का जो ट्राइब था और बाकी के ट्राइब के साथ जो है युद्ध हुआ था, हमने वो देखा। उसके बाद यज्ञ भी होते थे और सेक्रीफाइस भी होता था। किसके द्वारा? पुरोहित के द्वारा। क्यों किया जाता था? युद्ध जीतने के लिए, सीधी बात है, कुछ अच्छा होने के लिए, जैसे बारिश नहीं हो रही है तो बारिश होने के लिए, इस तरीके से। ट्राइबल असेंबलीज थी। अभी हमने सभा और समिति के बारे में कहा था कि विमेन को यहाँ पे पार्टिसिपेट करने का अधिकार था। तो जान लीजिए सभा और समिति क्या था। मैं उसी पॉइंट पे फोकस कर रहा हूँ जो एग्जाम में आते हैं और जो आपको जानना है। तो सभा समिति जो ऋग्वेद में था वो पॉलिटिक्स में, वो जान लीजिए कि सभा समिति था क्या। तो सभा हो गया आपको काउंसिल ऑफ सिलेक्टेड कान मेंबर, जो अभी का हम अगर पार्लियामेंट का बात करें, मान लेते हैं राज्यसभा ले लेते हैं, अब एग्जैक्ट तो नहीं होगा, लेकिन उसमें जो है सिलेक्टेड लोग जाते हैं, है ना, एक कैटेगरी बनी हुई है, उस कैटेगरी से लोग जाते हैं। तो सिलेक्टेड मेंबर जो थे, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मेंबर थे, वो रा-, वो, अ, सभा में जाते थे, और समिति में जो है वो पूरे के पूरे कान, जो कि पूरा ग्रुप था, वो सब एक समिति का हेड होता था। जैसे हम लोग ग्राम सभा जानते हैं ना, ग्राम सभा का मेंबर कौन है, तो पूरे के पूरे गांव के जितने भी लोग हैं वो सब मेंबर हो जाते हैं। उसी तरीके से ये समिति में सबके सब लोग मेंबर होते थे और सभा में सिलेक्टेड आदमी ही मेंबर बनते थे। तो ये सभा और समिति में अंतर था, ज़रूर से ज़रूर याद रखें। चलिए हमने सोसाइटी पॉलिटी भी ख़त्म कर लिया। अब हम लोग रिलीजन देखते हैं। रिलीजन कैसा था? नेचुरल फोर्स की पूजा होती थी, जैसे wind, water, rain, fire, thunder, हवा, पानी, बारिश, है ना, आग, बिजली चमकना, कड़कड़ाना, ये सब, क्योंकि ये सबको ऋग्वैदिक पीपल बहुत स्ट्रांग मानते थे, मस्क्यूलर मस मानते थे, और उनको लगता था कि ये सब बहुत ताकतवर हैं और अगर हम इस, इनकी पूजा करते हैं तो हमारी ढेर सारी बाधाएं दूर हो जाएंगी।
ठीक है, पैट्रियार्कियल सोसाइटी थी तो मेल डीटी की पूजा होगी। जब मास्कुलर की बात आ गई, मस्कुलर मतलब जिसके पास मसल्स है, तो वो सब मेल डीटी ही, मे, मेल देवता ही होते थे। तो देवी की भी पूजा होती थी उस वक्त, ऐसा नहीं है कि सिर्फ मेल देवता की पूजा हो, मेल देव के पूजा होते थे। तो फीमेल डीटी देवी की भी पूजा होती थी। चलिए कुछ देवता हैं उनको जान लेते हैं रिलीजन से जुड़ा। Indra, god of strength, thunder, rain maker, वो जो कि जिनके पास बहुत ताकत है, जो शत्रु का विनाश करते हैं, जो कि ये बिजली करकराते हैं, जो कि बारिश करवाते हैं, इंद्र को कहा गया। अग्नि की बात करेंगे तो गॉड ऑफ फायर, आग का देवता को अग्नि कहते थे। इसको पूरा प्योर माना जाता था क्योंकि आग जो है सब कुछ सारे बुराइयों को जला देता है। वरुण, ये गॉड ऑफ वाटर, पानी के देवता कहलाते थे और इनको upholder of the natural order कहा गया है कि ये सब चीज़ को आगे बढ़ाते हैं। एक इंपॉर्टेंट प्लेस था वरुण देवता का। और लेटर Vedic PERIOD-I में क्या होता है कि पूरे के पूरे रिलीजन चेंज हो जाते हैं, मतलब अलग-अलग भगवान को अलग-अलग तरीके से पूजा जाता है। आगे हम लोग पढ़ेंगे। यम को पूजा जाता था जिसको गॉड ऑफ डेथ कहते हैं। बाकी के सूर्य, सोम, सावित्री, रुद्र, ये सब देवता थे उस वक्त, देवी देवता। सेलेस्टियल बॉडी बीइंग, दिव्य देहधारी, जैसे कि अप्सरा, अप्सरा की पूजा होती थी, गंधर्व की पूजा होती थी जो स्वर्ग में रहते थे, मारुत की पूजा होती थी, ये सब का भी इज्जत दिया जाता था। सेक्रीफाइस एंड यज्ञ, ये सब बलिदान और यज्ञ, ये सारा काम किया जाता था। बलि और यज्ञ क्यों किया जाता था? भगवान को खुश करने, युद्ध में जीत पाने के लिए, कि कोई मनोरथ पूरा हुआ तो उसे, उसके लिए यज्ञ किया जाता था। अगर किसी ने कैटल चुरा लिया या किस, किसी का बेटा, बेटे की चोरी हो गई, वो सबको पाने के लिए यज्ञ किया जाता था। तो ये सारे हमने ऋग्वैदिक पीरियड को पूरी तरीके से कंप्लीट कर लिया। नेक्स्ट में हम लोग अब लेटर Vedic PERIOD-I को देखेंगे। तो आप लोग अच्छे से पढ़ें, अच्छा लगे तो कमेंट में ज़रूर कहें और जो भी फीडबैक देना है आप वहाँ दे सकते हैं। धन्यवाद।